तो चलिए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि बोर्ड परीक्षा में आप copy kaise likhe। यस, copy लिखने का सही तरीका क्या है, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में जब आप तैयारी करते हैं और फर्स्ट टाइम जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो आपके मन में बहुत सारे डाउट होते हैं कि किस तरह से copy को लिखेंगे कि आपका सही मार्क्स आए। जी हाँ, तो इस वीडियो को देखने के बाद ये डाउट आपका क्लियर हो जाएगा और कुछ इसमें आपका टिप्स भी बताएंगे किस तरीके से आप copy को अच्छे से भरें जिसमें आपका 90% आपका हर एक सब्जेक्ट में आए। ठीक है, तो copy लिखने का सही तरीका क्या है इसमें भी बताएंगे। ऐसे लिखने से कितना आएगा आपका 90% एकदम आपके अंडर में रहेगा। यस, 90% आपको मिलेगा ही मिलेगा। जो चीज़ें इसमें बताएंगे उन सभी चीज़ों का आप फॉलो कीजिएगा तो ठीक है। तो सबसे पहला चीज़ यहाँ पे हम लोग का है, तो सबसे पहले में है आपका कि पहला पेज सही से भरे। जब भी आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो एग्ज़ाम देते समय आपका जो फर्स्ट में जो आपको copy दिया जाता है, ठीक है, तो copy देने के देते हैं उसमें आपका सबसे पहला चीज़ क्या होता है, आपका रोल नंबर होता है, रोल कोड होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, ये सभी चीज़ें आपको अच्छे से भरना है। और वहाँ पर ओ एम आर सीट भी दिया जाता है। ये चीज़ आप याद रखिएगा, इसमें आप हड़बड़ी ना करें। अगर इसमें आप हड़बड़ा जाते हैं तो गड़बड़ी में आपका हर एक चीज़ बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि अगर एक पेपर बर्बाद हुआ तो आपका पूरा जितने भी आप एग्जाम दिए हैं सब बर्बाद हो जाएगा, आपका रिजल्ट पूरा पेंडिंग हो जाएगा। ठीक है, तो ये पहला चीज़ जो है पेपर को पह-, जो फर्स्ट पेज हम लोग का होता है उसको सही से एकदम केयरफुली उसको भरना है। दूसरा में हम लोग का है कि सेंटर में टाइम बर्बाद नहीं करना है। ये टाइम बर्बाद आप अब मतलब सोचेंगे कि, अ, सर आप ये क्या बोल रहे हैं कि सेंटर में कोई जाके टाइम बर्बाद थोड़े ना करेंगे, सेंटर में टाइम क्यों बर्बाद करेंगे। अब इसका मतलब यह है कि जब आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है, ठीक है, क्वेश्चन देने के बाद जब आपको पढ़ने का जो टाइम दिया जाता है, ठीक है, उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन पढ़ लेते हैं और पढ़ने के बाद हम लोग सोचते हैं कि, अ, कब हम लोग को मतलब लिखने के लिए परमिशन मिले, तब हम लोग इधर उधर ताकने शुरू कर देते हैं। ठीक है, ताकने का अर्थ मतलब कुछ उल्टा पुल्टा नहीं, टीचर को ताकते हैं किस तरह से कि हमको, अ, लिखने का कब परमिशन मिले। तो इस टाइम आपको बोलेंगे अब ठीक है, पढ़ने में टाइम जो यूज़ किए, पढ़ने के बाद जो टाइम आपको मिलता है तो उस टाइम आप एक काम कर सकते हैं। जैसे कि हम मान लेते हैं हिंदी में, ठीक है, आपको हिंदी का पेपर दिया गया है तो हिंदी के पेपर में आपके जो गद्यांश रहते हैं, ठीक है, तो उस गद्यांश को आप हो सकता है कि जो क्वेश्चन रहता है क्वेश्चन को आप, अ, उसको पढ़ने के बाद उसमें जो आंसर होता है, क्या क्या उसका आंसर होगा उसको आप कर सकते हैं उस टाइम, क्योंकि वो टाइम आपका पूरा बर्बाद हो जाएगा। ठीक है, तो उस टाइम वो सभी चीज़ें कर सकते हैं, मन में बैठा सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक इसका आंसर है। ठीक है, इस तरीके से आप उसमें जो टाइम रहता है उसको टाइम को बर्बाद ना करें इसमें। फिर इसमें जो हम लेके आए हैं, पहले आए पहले लिखे, यानी इसका अर्थ यह हो गया कि आपका जो भी क्वेश्चन आपको आ रहा है दिमाग में, ठीक है, जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में है उसको पहले करें।
जब पूरा क्वेश्चन आप पढ़ लेते हैं पेपर को, उसमें जो जो क्वेश्चन आपको आ रहा है उन सभी क्वेश्चन को आप पहले करने का कोशिश करें, क्योंकि फालतू का टाइम आप बर्बाद करते हैं सोचने में, तो टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा उस टाइम कीमती होता है। सेंटर में जो आपका टाइम रहता है बहुत ज़्यादा कीमती होता है। इसलिए हम बोल रहे हैं कि जो फर्स्ट में आपका आ रहा है वो फर्स्ट को सबसे बनाइए पहले, जो जो क्वेश्चन आ रहा है आपका पहले बना लीजिए, जो नहीं आ रहा है उसको आप लास्ट में करने का कोशिश कीजिए। ये नहीं कि हम लोग को सीरियली करना है, एक किए एक के बाद दो करेंगे, ये ज़रूरी आपका नहीं है। जो क्वेश्चन आपका आ रहा है उसको आप कीजिए पहले, ठीक है। नेक्स्ट में यहाँ पे जो हम लेके आए हैं चौथा नंबर में है कट डबल राइटिंग। इसको आप सबसे ज़्यादा नज़र मतलब रखिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बात है, क्योंकि कटिंग और डबल राइटिंग जहाँ पे होता है, जब आपका कॉपी चेक किया जाता है, एग्जामिनर का नज़र आपका वहीं पे जाता है, निगाहें उनका वहीं पे ठहर जाता है। आप सौ अच्छे काम किए हैं उसमें कोई भी आपका मायने नहीं रखता है, लेकिन एक अगर आप ख़राब काम करते हैं वो सबके नज़र में आ जाता है। वही होता है आपके पेपर के साथ भी। अगर जितने भी आप अच्छे से लिखे हैं, लिखने के बाद कहीं पे अगर आप कटिंग कर देते हैं एक तो कहीं पे डबल राइटिंग कर देते हैं, तो उसमें आपका मार्क्स बहुत ज़्यादा कट जाएगा। इसलिए इसको बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को लेकर, ठीक है। नेक्स्ट हम जो बोलेंगे आपका, इन सभी चीज़ों को बहुत सारा बच्चा ये करते हैं, ठीक है। जब उसको नहीं आता पेपर लिखने तब क्या करते हैं, वो शायरी देते हैं, क्योंकि शायर भी बहुत सारे जाते हैं वहाँ पे, गाना याद रहता है, क्वेश्चन याद नहीं रहता है, ठीक है, और फालतू वर्ड्स भी डाल देते हैं। इन सभी चीज़ों से इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनर को ये सभी चीज़ें इरिटेट करता है, क्योंकि वो चिढ़ जाता है, उस टाइम आपका मार्क्स ख़त्म कर देगा, फिर आपका जो पेपर वो बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए शायरी, गाना, फालतू वर्ड्स का यूज़ ना करें। जो कि हम लोग का लास्ट है, ये आप ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, यहाँ पे जितने भी सारे आपके जो क्वेश्चन मिलेगा अटेम्प्ट करने का कोशिश कीजिए। देखिए मान लीजिए आप 80 मार्क्स का क्वेश्चन हल करके आए हैं, ठीक है, 80 मार्क्स कर लिए हैं इसमें। अब इसमें जो आपका जो 20 मार्क्स छूट गया है इसको आप खाली छोड़ दिए, एकदम एकदम खाली, कुछ नहीं लिखे हैं। जब 80 मार्क्स आप लिख के आते हैं, 80 में इसमें से अगर 20 मार्क्स जो है इसमें कुछ भी, कुछ भी मतलब जो क्या बोले कि गाना वगैरह वो सब नहीं लिखना है। कुछ भी का अर्थ है कि क्वेश्चन से रिलेटेड जो क्वेश्चन दिया हुआ है उससे रिलेटेड कुछ भी वर्ड आप डालिए उसमें। डालने पर आपका क्या होगा, ये जो 80 है ये 80 90 जाएगा। ये हम आपको गारंटी के साथ बताते हैं, क्योंकि जब आप खाली नहीं छोड़ेंगे तो एग्जामिनर उस चीज़ को पढ़ने के बाद कहीं भी 5 नंबर जब रहता है तो 5 नंबर जब उसको अच्छे से अच्छे राइटिंग के साथ अगर उस चीज़ को लिखते हैं तो लिखने में उसको एग्जामिनर उसको 3 नंबर आपको आराम से देंगे। यस, अगर 3-3 करके 4 में तो आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, 90 की जगह 92, 95 तक आ सकता है आपका। इसलिए आपको बोलेंगे कि क्वेश्चन छोड़िए मत, खाली छोड़ने पर आपका नंबर नहीं मिलेगा। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख के आप कॉपी लिखिएगा एग्जाम में, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कीजिएगा। इस तरह और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो thanks for watching.